नमस्कार प्रणाम हरहर महादेव जैमाता दी दोस्तों नवरात्री के पाउन परवह आप लोगों के बिलकुल करीब है हम सभी के बिलकुल करीब है बड़े अर्थोल लाज के साथ हम सभी मनाते हैं और हम सभी कलाकारों लिए बड़ी खुशी की बात है कि हमारे जिले के दो प्रतिष्टित भाई चोटे भाई किश्णा जी और रजनी शोधरी जी दोनों लोगों ने एक योजना बनाई और आज उसको जो है अंजाम दे चुके हैं और पूरी दाकत के साथ पूरी जोर और पूरे उस्ताह के साथ आप लोगों ने पंडाल बिठा आया उस सेट अप में जाईए अपना पेमेंट दीजिया और सुटिंग कराईए स्टूडियो में और सुटिंग कराके अपना मिक्सिंग कराके ले जाईए इतनी दिपी जोस्था इन्होंने किया है मैं इस जोस्था के लिए आगे लोगों के लिए भी और शावनी के लिए कावर भजन के लिए भी कजरी के लिए सारे मौसमों के प्रुजिट के लिए आपसे बोलूंगा कि ऐसे ही बंडाल सजाएं और ऐसे ही लॉन सजाएं ताकि हम सभी कलाकारों को बाहर जाकर के शूटिंग न कराके यही तक कलाने का आउसर प्राप्थ हो खुशी प्राप्थ हो जोकि दोस्तों बाहर जाने के बाद बड़ा सोशड होता है हम सभी कलाकारों को कितने मेहनत से कितने गरीबी से कितने अच्छे बुरे परिस्तितियों का सामना करने के बाद चंद पैसे जुटाने के बाद हम लोग जाते हैं शुटिंग कराते हैं और जब वहां शुटिंग कराने के लिए जाते हैं तो वहां बड़ा सोशड होता है हम सभी लोगों के साथ किसी इनकिसी तरीके से सोशड होता ही है तो कम से कम दोस्तों हम लोगों का एक कनविंस ये सोशड इन सब चीजों से बच करके और अपने जिले के लोगों को रोजगार भी मिलेगा और अपने कलाकारों के बीच में जो है अपने यहां की कलाकारों को अपने छेतरी कलाकारों को आउशर भी प्राप्त होगा तो इसलिए मैं सभी से अरूद करूँगा अपने भाईों से अपने पहनों से जो कलाकार भाई बंदू है आप सभी लोग जाएं और यहाँ पर शूटिंग कराएं और इतका होसला आप जाई करें हम भी अपना प्रोजेक्ट तैयार कर रहे हैं इसलिए रजनी जी को और कृष्णा जी को धेर सारी शुब कामना है जय माता दी और सारे कलाकारों से रोध हैं पुना है एक बार फिर से कि वो जाकर के इस प्रोसाहन में उनका चार चार लगा है हरहार महाद्य जय माता दी